देखिए, तो अब दर्शन भी तीन प्रकार के होते हैं, साधारण दर्शन, मध्यम दर्शन और उत्तम दर्शन। साधारण दर्शन में प्रभु हमें स्वप्न में दर्शन दे के जाते हैं, मतलब हमारे सपने में आ गए और हम सुबह बड़ा खुश हुए कि रात तो श्री हरि हमारे सपने में आए थे। मध्यम दर्शन में जब हम किसी मंदिर में जाते हैं, हम ईश्वर की प्रतिमा देखते हैं, हमारी आंखों को कितना संतुष्ट, मतलब हम कितना संतुष्ट हो जाते हैं, मतलब हमारी आंखें बिल्कुल तृप्त हो जाती हैं, ठीक है। तो वो हो गई मध्यम दर्शन। जब हमने ईश्वर को देखा उसके बाद हमें शांति मिली। उसके बाद आते हैं उत्तम दर्शन। उत्तम दर्शन भी आगे दो प्रकार के होते हैं, परोक्ष और अपरोक्ष साक्षात्कार। परोक्ष साक्षात्कार में कोई लाभ नहीं होता। इसमें मनुष्य मान लेता है कि ईश्वर सिर्फ एक ही स्थान पर है। मतलब हम मंदिर गए, हम महंगी सी मिठाई लेकर गए, हम फूलों की माला लेकर गए, बड़ी मीठी मीठी बातें करके हम ईश्वर को प्रसन्न कर कर आए हैं, पर मंदिर से बाहर आते ही हमने दूसरों को कोसना शुरू कर दिया, हमने बद्दुआएं देनी शुरू कर दी, हमने दूसरों को कोसना शुरू कर दिया। तो मतलब हमने मान लिया ना कि ईश्वर सिर्फ मंदिर के अंदर ही हमें देख रहा है, मंदिर के बाहर नहीं। माँ बहन की गालियाँ शुरू कर दी, तो उससे तो हमें दर्शन होने से कोई लाभ नहीं मिला ना, भले ही हमें चाहे दो मिनट की शांति मिल गई हो, है ना। तो परोक्ष से कोई भी लाभ नहीं होता, अपरोक्ष साक्षात्कार से, अपरोक्ष दर्शन से लाभ ही लाभ होता है। इसमें हम मानते हैं कि हम ईश्वर से भिन्न अलग हैं ही नहीं। मतलब जब एक प्रेमी और प्रेमिका होते हैं तो कैसे एक प्रेमी को अपनी प्रेमिका मतलब आ, हर एक के चेहरे में वो दिखाई देती है, है ना। कई बार तो जब हम प्रेम में होते हैं तो हम अपने घर वालों को भी अपने प्रेमी या प्रेमिका के नाम से पुकार देते हैं। क्यों? वो चौबीस घंटे हमारे दिमाग में बस वही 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 चलता रहता है। इसलिए हम खुद को मानते ही नहीं है कि हम अलग हुए हैं उससे, हम प्रेम ही इतना ज़्यादा करते हैं उनसे, तो मानते ही नहीं है। हम हर जगह ईश्वर का अनुभव करते हैं। तो इससे क्या होगा, मतलब हमें मंदिर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। हम बोलेंगे श्री हरि हमें यहाँ आकर दर्शन दो, उनको आना पड़ेगा। क्यों? आपका प्रेम बिल्कुल निस्वार्थ है, आप उनसे सच्चा प्रेम करते हैं, आपका प्रेम बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए आपको मंदिर जाने की भी ज़रूरत नहीं है उसके लिए। आप जहाँ चाहोगे वहीं आपको श्री हरि आकर दर्शन देंगे। जिस व्यक्ति में आप उनका चेहरा देखना चाहोगे उस व्यक्ति के चेहरे में आपको उनका चेहरा दिखाई देगा। तो इससे क्या होगा ना, मतलब जैसे कोई हमारा बुरा भी कर रहा है तो हम उसको कोसेंगे नहीं, हम उसको बद्दुआएं नहीं देंगे। हम क्या कहेंगे, अरे यार मूर्ख है, अनएजुकेटेड है, इसे नहीं पता ये कौन है, इसे नहीं पता श्री हरि के बारे में, इसे नहीं पता क्या कर्म करने के लिए इसको प्रभु ने ऊपर से भेजा है, इसे नहीं पता इसलिए तो ये ऐसा कर रहा है। तो मुझे आप बताइए कि आपको तीनों में से कौन से दर्शन हुए हैं। श्री हरि।